नमस्ते। आप सभी से अनुरोध है कि कृपया हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और जो क्यूआर दिख रहा है उसको स्कैन करके हमें सपोर्ट करें। मैं यहाँ ये भी घोषणा करना चाहता हूँ कि 25, 26, 27 को हमारा राष्ट्रवादियों का महाकुंभ यानी कि the Jaipur dialogues annual summit भी होगा और उसके बारे में हम आपको बताते रहेंगे समय समय पर। हमारे subramanian swamy जी जो हैं वो पहले वायर पे पहुँचे थे और वायर से चलते चलते जो उनकी यात्रा है फिर कपिल सिब्बल के पास गए थे और वहाँ से चलते चलते आ, उनकी यात्रा अब Ajit Anjum तक पहुँच गई है। मुझे पता नहीं अभी तक रवीश के यहाँ गए हैं कि नहीं गए हैं, लेकिन रवीश के यहाँ भी आपको शीघ्र मिल जाएंगे। और और भी हैं जो इस तरह के, पुण्य प्रसून वाजपेयी के यहाँ भी आपको शीघ्र मिलेंगे subramanian swamy जी। तो subramanian swamy जी ने बहुत बड़े बड़े खुलासे किए हैं साहब, और उनका और Ajit Anjum जी का जो कॉम्बो है वो तो चलेगा ही, क्योंकि Ajit Anjum और पुण्य प्रसून वाजपेयी और रवीश कुमार, इन लोगों का ही तो मामला सारा का सारा चल रहा है कि भाई योगी को हटाया जा रहा है और Modi योगी में डिफरेंस हो गए हैं और Modi योगी को ख़त्म कर देगा इत्यादि इत्यादि। तो subramanian swamy जी क्या कह रहे हैं? subramanian swamy जी कह रहे हैं कि देखिए Modi को तो मैंने बनवाया प्राइम मिनिस्टर। हम्म, subramanian swamy ने Modi को प्राइम मिनिस्टर बनवाया। कह रहे हैं कि भाई आरएसएस तो उनके खिलाफ थी, लेकिन मैंने जो है वो आरएसएस से बात करके और सुब्रमण्यम और Modi को प्राइम मिनिस्टर बनवाया। और फिर प्राइम मिनिस्टर के पास जब मैं पहली बार गया तो प्राइम मिनिस्टर ने मुझसे बड़ा रिग्रेट किया कि देखिए मैं आपको भी नहीं बना पा रहा हूँ, लेकिन मैंने कहा कि मैं तो आपके साथ हूँ। अच्छा, उसके बाद फिर उनको राज्यसभा की सीट मिल गई थी यदि आपको ध्यान हो। लेकिन आप जानते हैं स्वामी जी हमारे कैसे हैं, उनकी महत्वाकांक्षा का कोई अंत है ही नहीं। वे जो हैं आज तक के कभी न बने हुए भारत के सर्वश्रेष्ठ वित्त मंत्री हैं। तो यदि उनको कहीं वित्त मंत्रालय मिल जाए तो पता नहीं क्या क्या कर देंगे। वो कह रहे हैं कि साहब हम के सारे टैक्स ख़त्म कर देंगे और सब कुछ जो है वो बिल्कुल चलाएंगे चाणक्य की नीति की तरह संभवतः। हालांकि चाणक्य तो भाई कर के प्रति बहुत ही सजग था और सभी पर कर लगाता था, और जो उन्होंने अपने कर की नीति है वो पूरी उनके अर्थशास्त्र में लिखी हुई है। लेकिन हमारे subramanian swamy जी सबसे बड़े चाणक्य हैं। और क्या कह रहे हैं subramanian swamy जी? वो कह रहे हैं कि देखिए भाई योगी को ये दोनों जो है वो आश्रम भेज देंगे। तो योगी Modi वाला जो चैप्टर था जो अब एंड हो चुका है, आपको भी पता है क्योंकि आप हमारे Jaipur Dialogues को देखते रहते हैं। तो योगी और Modi का चैप्टर एंड हो चुका है। यह तय हो गया है कि केशव प्रसाद मौर्य की ही बलि ली जाएगी, और यह भी तय हो गया है कि केशव प्रसाद मौर्य संगठन को सरकार से बड़ा बताने के बाद अभी भी डिप्टी सीएम के रूप में सरकार में बने रहेंगे और अपना थूक के चाट के और सारी कैबिनेट मीटिंग में बैठेंगे और जाके योगी से माफ़ी भी मांगेंगे चुपचाप।
हालांकि चुपचाप तो नहीं, योगी जी को चुपचाप केशव प्रसाद मौर्य से माफ़ी नहीं स्वीकार करनी चाहिए, तो माफ़ी मांगनी है उनको तो पब्लिकली मांगे, क्योंकि उन्होंने काम ही ऐसे किए। व्यक्ति अपना स्वयं का बूथ हार गया। मुझे ये तो पता था कि वो अपनी विधानसभा की सीट हार गए, कौशाम्बी लोकसभा सीट हार गए, स्वयं विधानसभा में हार गए। अब पता चल रहा है कि कौशाम्बी में जहां उनका घर है और जो उनका बूथ है वो भी हार गए। और ऐसे व्यक्ति जो हैं वो संगठन को सरकार के ऊपर बता रहे हैं। इसके बारे में ये भी पूछ लिया, मैंने ही पूछा था कल, मैंने कल ट्विटर पर पूछा था कि भाई ये जो हमारे केशव प्रसाद मौर्य जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी की मीटिंग में ये ज़ोर ज़ोर से कह रहे हैं कि संगठन सरकार से ऊपर है, ऊपर था, ऊपर रहेगा। क्या जेपी नड्डा जी भी ये बात कहेंगे? क्या इसको जो है वो केंद्र सरकार के स्तर पर दोहराएंगे? दोहराएंगे क्या? जो मुख्यमंत्री होता है और जो प्रधानमंत्री होता है उसके ऊपर ठप्पा लगा होता है जन समर्थन का। जब तक पूर्ण जन समर्थन न हो तब तक वह न तो प्रधानमंत्री बन सकता है न मुख्यमंत्री बन सकता है। योगी जी अपने दम पर मुख्यमंत्री बन के आए हैं, आज तक कोई भी दोबारा वहाँ मुख्यमंत्री बनकर नहीं आया है जिस तरह से Modi जी आए हैं, जिस तरह से योगी जी आए हैं। इसी प्रकार से Modi जी जो हैं वो तीसरी बार लगातार प्रधानमंत्री बने हैं। ये सब सब जो भी बने हैं वो जन समर्थन से बने हैं। तो भाई जो संगठन वाले होते हैं वो जन समर्थन से नहीं बनते हैं, वे बनते हैं संगठन के समर्थन से, कार्यकर्ताओं के समर्थन से, जन समर्थन से नहीं बनते हैं। तो ये कहना कि भाई जो कार्यकर्ताओं का समर्थन है वो जन समर्थन से बड़ा है, इसको कहीं ना कहीं जो है आप विवेचित कर सकते हैं, इसकी आलोचना कर सकते हैं, क्योंकि नड्डा जी की हिम्मत नहीं है कि वो खड़े होकर कह दें कि संगठन जो है वो सरकार से बड़ा है, क्योंकि वहाँ Modi ही सरकार है, Modi ही संगठन है। तो जहाँ Modi ही सरकार और Modi ही संगठन है तो Modi जी जो हैं वे उत्तर प्रदेश में अलग मानक क्यों लागू करना चाहते हैं? नहीं करेंगे। और यही हुआ अल्टीमेटली कि योगी जी को फ्री हैंड भी दे दिया गया और ये भी कह दिया गया कि भाई इनको रखना चाहो तो रखो, निकालना चाहो तो निकालो, लेकिन ज़रा थोड़ा स्टेटस को बनाओ रख बनाए रखो वो विधानसभा उपचुनावों तक, और आप बाई इलेक्शन अपने हिसाब से कराओ, इत्यादि इत्यादि जो सारी बातें हैं वो सब हम आपको बता चुके हैं। अब subramanian swamy से नहीं रहा गया तो उन्होंने देखा कि भाई ये विवाद जो है ये बहुत अच्छा लाभप्रद हो सकता है Modi के विरुद्ध एक प्रकार का आंदोलन चलाने में या एक प्रकार की मुहिम चलाने में। तो वो पहुंच गए सीधे Ajit Anjum के पास में और वही बातें फिर से बोलना आरंभ कर दी कि योगी को क्या पता नहीं था, योगी इनको समझ लेना चाहिए था कि जैसे ही काम हो जाएगा वैसे ही योगी को ये दोनों हटा देंगे।
वैसे ये बात भी बता दें कि योगी जी को पता है अच्छी तरह से कि, कि उनकी स्थिति जन समर्थन के दृष्टिकोण से Modi के बाद दूसरी है पूरे देश में, और कोई नहीं टिकता, राहुल गांधी वांधी भी बहुत पीछे पड़ रह जाते हैं। और सबको यह भी पता है कि यह जो परिणाम आया है उत्तर प्रदेश में, इस परिणाम का एक बड़ा कारण यह है कि योगी जी को जानबूझकर छोटा दिखाने का प्रयास किया गया, और यह किस स्तर पर हुआ वो आप ये जान सकते हैं। मैं और अधिक कुछ नहीं कहूँगा, क्योंकि यही कहूँगा कि योगी जी के हाथ में तो कुछ था नहीं, जो कुछ भी किया जा रहा था वो अमित शाह और जेपी नड्डा द्वारा किया जा रहा था। अब इसमें आप तय कर लें कि जब अमित शाह और नड्डा एक साथ बैठे हों तो किसकी चल रही होगी। बस इतना कह के यहाँ पर छोड़ देता हूँ। ऊपर से और जो बातें कह रहे हैं subramanian swamy जी, वो और भी अधिक रोचक हैं। वो कह रहे हैं कि देखिए, मैंने जो है वो सारा का सारा राहुल गांधी का विदेशी नागरिकता का जो प्रमाण था वो मैंने अमित शाह को दे दिया था, लेकिन अमित शाह उसके ऊपर कुछ भी नहीं कर रहे हैं और अमित शाह जो है उसकी सहायता से राहुल को ब्लैकमेल कर रहे हैं। ये बड़ा खुलासा है कि अमित शाह राहुल को ब्लैकमेल कर रहे हैं, तो अगर कर रहे हैं तो कैसे कर रहे हैं, क्योंकि अभी तक तो कहीं दिखा नहीं कि राहुल किसी भी प्रकार से ब्लैकमेल हो रहे हैं। बाकी और अपनी मूर्खताएं कर रहे होंगे जो उनके सहज रूप से उनके व्यक्तित्व का हिस्सा है, लेकिन ब्लैकमेल हो रहे हो अमित शाह से राहुल गांधी, ये तो मुझे कहीं दिख नहीं रहा। आप लोगों को किसी को दिख रहा हो तो आप बता दीजिए, मुझे तो कहीं से भी नहीं दिख रहा कि राहुल गांधी को अमित शाह किसी भी प्रकार से ब्लैकमेल कर रहे हैं। अपितु कल विभोर आनंद ने ये लिखा था कि साहब के हम राहुल subramanian swamy से बार बार मांग रहे हैं कि भाई आपके पास ये प्रमाण है, आप हमें दे दीजिए, हम कोर्ट में जाएंगे। subramanian swamy कह रहे हैं कि मैं तरह तरह के मुद्दों पर कोर्ट में गया। उन्होंने ये भी क्लेम किया कि राम मंदिर उन्होंने बनवाया, उन्होंने ये भी किया कि मंदिरों में भारी भ्रष्टाचार है, पंढरपुर में भारी भ्रष्टाचार है, उस पर जो है वो मैं हाई कोर्ट में मैंने अपील कर रखी है। उन्होंने ये भी क्लेम किया कि तमिलनाडु के तमाम मंदिर जो हैं वो सब उन्होंने छुड़वाए। उसके बाद मुझे फिर टी आर रमेश का ध्यान आया। कभी मैं तो अभी तक यही सुनता आया हूँ कि सारा कार्य जो है वो टी आर रमेश करते हैं, लेकिन subramanian swamy जी ने हाँ ये अवश्य है कि सहायता की थी और चिदम्बरम मंदिर वाले केस में भी उनकी सहायता थी, उसमें मुझे कोई संदेह नहीं है। लेकिन ये कहना कि सब कुछ उन्होंने ही करवाया, तो भाई मैं कहूँगा कि नंबर एक पे यदि कोई है तो टी आर रमेश हैं। तमिलनाडु में वही एक्टिविस्ट हैं, बाकी लोग जो हैं वो सब साइड रोल में है, जिसको हम बोलते हैं सहनायक, सहनायक के रोल में है। कोई भी जो मेन हीरो है वो है टी आर रमेश, तमिलनाडु के मंदिरों के लिए। और उसमें सहायता और भी लोग करते हैं, जय साई दीपक भी उसमें सहायता करते हैं, वैद्यनाथन जी भी हैं, और भी लोग हैं, कई सारे सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं उसमें लगते हैं। लेकिन ये कहना कि राम मंदिर मैंने बनवाया, भाई subramanian swamy जी आपको बता दें कि आपकी जो याचिका थी ना, जो आपकी जो रिट पिटिशन थी वो हटा दी थी, उसको सुनने से इनकार कर दिया था। और बाद में जिस रिट पिटिशन पर जो जिस पिटिशन पर जो कि एक सिविल अपील है, सिविल सूट की सिविल अपील है, उस पर जो निर्णय आया है वो आपकी याचिका का कहीं भी उल्लेख नहीं करता है। इसलिए ये दावा करना बंद कर दीजिए कि आपकी पिटिशन पर सब कुछ हुआ। जब फाइनल स्टेज पर पहुंच गया था मामला, तब आप बीच में कूद पड़े एक रिट पिटिशन लेके, और उस रिट पिटिशन से ये हो सकता है कि भाई कुछ एक्सपीडाइट हो गया हो मैटर, लेकिन ये कहना कि साहब के राम मंदिर मैंने बनवाया, मैंने छुड़वाया, Modi का कोई लेना देना नहीं है, तो भाई साहब हम लोग भी जानकारी रखते हैं और ये बिल्कुल स्पष्ट है कि Modi की सरकार नहीं होती तो ये निर्णय जो आया है वो नहीं आना था। हमारे जितने भी श्रोता और दर्शक हैं वो सुविज्ञ हैं, वो सब समझ गए होंगे। ऐसा नहीं होता है कि कोर्ट्स जो हैं वो पूरी तरह से आम आसपास का जो वातावरण है वो न ताड़े। अब क्या करेंगे subramanian swamy जी? तो उन्होंने ये तो कह दिया, अब ये कह रहे हैं अब कि भाई ये सरकार नहीं चलेगी और नायडू और नीतीश जो है उनका जैसे ही काम पूरा हो जाएगा वैसे ही इनको छोड़ देंगे, ये सरकार गिर जाएगी। ये फाइनल, ये फाइनल रहस्योद्घाटन कह लें इसको या भविष्यवाणी कह लें, ये कह रहे हैं subramanian swamy जी। और ये भी कह रहे हैं कि देखिए मैं तो इस पार्टी में हूँ इसलिए मैं ज़्यादा नहीं कह सकता भैया, और क्या बचा क्या है तुम्हारे कहने से, और कुछ बचा तो है नहीं इससे ज़्यादा। अब तुम दी वायर, कपिल सिब्बल और इनके सबके Ajit Anjum इनके यहाँ बैठ के जो इंटरव्यू देने लगे हो, अब इससे ज़्यादा तो और क्या हो सकता है। तो भाई यही वाली बात है कि अंगूर खट्टे हैं और सारा कुछ जब लुट गया subramanian swamy जी का, तो अब देख रहे हैं कि भाई खाओ नहीं तो ढोल दो, ये कहावत है राजस्थान की। यहाँ हमें तो मिला नहीं तो दूसरे को क्यों मिले। कोई बात नहीं स्वामी जी, आप subramanian swamy हैं, कार्तिकेय जी का अवतार हैं साक्षात, उनके नाम पर आपका नाम है, तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं। जो लोग जो है उसको मान भी लेंगे, कुछ लोग हो सकता है, लेकिन हमारे जैसे लोग तो चूँकि रहस्य जानते हैं, अंदर की बात समझते हैं, इसलिए हम आपका प्रतिकार कर सकते हैं, करते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।